क्या ईडी को चुनौती देकर फंस गए हैं केजरीवाल, या फिर सच में ईडी मोदी के दबाव में है? केजरीवाल की चिट्ठी की जांच कर रही है ईडी। केजरीवाल फिर पीएम मोदी को लगातार जमकर घेर रहे हैं। आज 2 नवंबर को ईडी की पूछताछ जो है केजरीवाल से होनी थी, यानी कि ईडी के सवालों का जवाब अरविंद केजरीवाल को देना था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि सुबह सुबह अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर पर ईडी और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कनेक्शन पर खुलासा कर दिया और ये कह दिया कि जो ईडी ने समन भेजा है ये ईडी का समन नहीं, ये भाजपा का समन है। ये कह दिया कि भाजपा पार्टी राजनीति करना चाहती है। यहाँ पर अरविंद केजरीवाल ने कहा कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव नजदीक है, इसके साथ साथ लोकसभा चुनाव नजदीक है और यहाँ पर रैलियों का सिलसिला चल रहा है, यानी कि जनता को अपने साथ जोड़ने का सिलसिला चल रहा है। भाजपा पार्टी चाहती है कि अरविंद केजरीवाल रैलियां ना कर सके। ये तमाम बातें अरविंद केजरीवाल ने कह दी और साफ तौर पर इंकार कर दिया कि वो ईडी के सवालों का जवाब नहीं देंगे। हालांकि अभी कयास ये लगाया जा रहा है कि ईडी उनको जबरदस्ती करके बुला सकती है या कोई कार्रवाई कर सकती है, लेकिन यहां पर अरविंद केजरीवाल ने यह कह दिया कि ईडी अपना समन वापस ले, ईडी अपना नोटिस वापस ले। तो क्या जो सवाल ईडी सीबीआई पर लगातार उठते चले आ रहे थे उसमें सच्चाई है? क्योंकि सवाल यही उठ रहा था कि ईडी सीबीआई साफ तौर पर यहां पर कठपुतली बन चुकी है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। तो बारीकी से जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर क्यों सुबह सुबह अरविंद केजरीवाल ने ईडी और पीएम मोदी को झटका दे दिया। क्या यहां पर नहीं पहुंचेंगे पूछताछ के लिए या फिर अरविंद केजरीवाल ईडी की पूछताछ से डर गए हैं? ये तमाम सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि आज दो नवंबर है और दो नवंबर को यह कहा जा रहा था कि अरविंद केजरीवाल जेल के अंदर होंगे। तो क्या जेल के अंदर पहुंचाने वाले भाजपा पार्टियों का जो नेता है उनका सपना टूट जाएगा? हालांकि ये नहीं कहा जा सकता कि भाजपा पार्टी जो है अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल रही है, क्योंकि ये आम आदमी पार्टी का आरोप है कि भाजपा पार्टी चाहती है कि आम आदमी पार्टी को कुचल दिया जाए, दबा दिया जाए और उनके सारे नेताओं को जेल में भेज दिया जाए। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका next nine news political byte में। हमारे सहयोगी सिराज हमारे साथ मौजूद हैं। सिराज, आप भी सुबह सुबह से वो खबर देख रहे थे, आ, सारी टीवी चैनल्स में जो है ब्रेकिंग छाई हुई है कि यहाँ पर ईडी को जवाब दे दिया अरविंद केजरीवाल ने, यहाँ पर देखा जाए तो पीएम मोदी को जवाब दे दिया। क्या अरविंद केजरीवाल डर गए हैं या फिर अरविंद केजरीवाल ने वही तस्वीर जो है पेश कर दी है जो उनको करना चाहिए था? सिराज, कैसे देखते हैं आप?
जी देखिए, जिस तरीके से अभी हमने केजरीवाल से जो है ये उम्मीद नहीं करी थी कि उन्होंने साफ तौर पे जो है ईडी को जवाब दे दिया। आज सूत्रों के हवाले से पता चला था कि वो 11 बजे जो है ईडी ऑफिस में पूछताछ के लिए पहुंचेंगे। आशंका यही जता, जताई जा रही थी केजरीवाल को जो है गिरफ्तारी हो सकती है पूछताछ के बाद। लेकिन जो है अब केजरीवाल का जिस तरीके से बयान आया है ये कहीं ना कहीं हमें सोचने पर मजबूर करता है, क्योंकि केजरीवाल के साफ कहना है कि जो ईडी ने नोटिस भेजा है वो भाजपा के कहने पर भेजा है, राजनीति से प्रेरित है। जी हाँ, ये केजरीवाल के लाइन है, ये मैं नहीं कह रहा हूं। केजरीवाल ने साफ तौर पे कहा कि ईडी ने जो नोटिस भेजा वो बीजेपी के कहने पर भेजा और राजनीति से प्रेरित है, चुनाव प्रचार है, आपको पता होगा।
लेकिन सिराज, आप क्या अरविंद केजरीवाल की बात पर विश्वास करेंगे? अरविंद केजरीवाल तो ये भी कहते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर कोई ईमानदार पार्टी है तो आम आदमी पार्टी है। अरविंद केजरीवाल तो ये कहते हैं कि हमने सारी सुविधाएं जनता को प्रेरित कर दी हैं, तब भी महिलाएं असुरक्षित महसूस कर रही हैं दिल्ली की डीटीसी बसों में। यहाँ पर सवाल ये उठता है कि अरविंद केजरीवाल जो कह देंगे क्या वो पानी या दूध हो जाएगा? क्योंकि सवाल यहीं पर है कि ईडी के सवालों से पहले संजय सिंह भागे, मनीष सिसोदिया भागे और दोनों आज जेल में हैं, तो क्या अब अरविंद केजरीवाल भी भाग रहे हैं? आप कैसे कह सकते हैं कि अरविंद केजरीवाल जो बात कह रहे हैं उसमें सच्चाई है सिराज?
जी देखिए, हमें लगता है कि ये कहने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से जो है अब चीज़ें जो देश में चल रही है, ये कहीं ना कहीं इसका अंत जो है अब आ चुका है, क्योंकि ईडी को साफ तौर पे केजरीवाल ने जिस तरीके से जवाब दिया, आपने देखा कि किस तरीके से ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी पर भी अटकलें चल रही हैं और साथ ही में जो है अब इंडिया अलायंस के जो विपक्ष के नेता हैं उन बड़े चेहरों पर भी अब मुकदमा जो है चलने को तैयार है। और तेजस्वी यादव बिहार के उप मुख्यमंत्री, उनका भी जो है अब इनके बाद नाम है। तमाम तरह के जो नेता हैं अब उन पे जो है सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में जो है अब यही अटकलें लगाई जा रही है कि 2024 जो चुनाव है कहीं ना कहीं उससे पहले इंडिया गठबंधन को कमजोर करने की ये साजिश है।
अरे ये आपको लगता है, ये आपको लगता है, केजरीवाल को लगता है, इंडिया गठबंधन को लगता है। यहाँ पर अरविंद केजरीवाल कल भी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे, अरविंद केजरीवाल अपनी बात को कल भी तो कह सकते थे, लेकिन दो नवंबर को क्यों? क्यों? क्योंकि रात में प्लानिंग हुई होगी ना सर। आज आपको लगता नहीं है कि अरविंद केजरीवाल के नेताओं के साथ बैठकर उन्होंने कहा होगा कि कल कह देंगे भैया कि कुछ हुआ ही नहीं, ये दबाव है, ये राजनीतिक हथियार है, ये तमाम चीजें, ये सच्चाई है इसमें क्या कि अरविंद केजरीवाल ने भागने की कोशिश की?
जी देखिए, अभी राजनीति में खास तौर पे कोई भी जो एक कदम है वो बिना प्लानिंग के तहत नहीं होती। खास तौर पे एक मुख्यमंत्री जब उसको गिरफ्तारी की साजिशें चलती हैं या उससे पूछताछ के लिए जब कार्रवाई,
फिर आपने साजिश कह दी, साजिश कैसे? साजिश कैसे इसमें? भाजपा पार्टी को क्यों घेरा जा रहा है? यहां पर ईडी को कुछ सबूत मिले होंगे तभी तो उन्होंने जो है समन भेजा।
जी ये जो सारे वर्ड्स हैं ये कहीं ना कहीं विपक्ष हैं और जिस तरीके से हम खबरें करते हैं लगातार हम देखते हैं कि जो बीजेपी नेता हैं तमाम वो विपक्ष के नेता हैं, उनको डरा धमका के किस तरीके से सरकार तोड़ी जाती है। हमने महाराष्ट्र का एग्जाम्पल जैसे हम देख सकते हैं कि किस तरीके से शिवसेना को तोड़ा गया, फिर वहाँ की दूसरी जो पार्टी थी एनसीपी, उसको कहीं ना कहीं ये तोड़ा गया। तो ये तमाम जो सवाल हैं वो कहीं ना कहीं घूमते हैं। हमने मध्य प्रदेश में देखा किस तरीके से सिंधिया जो है वो बीजेपी में आ जाते हैं, हेमंत बिस्व शर्मा जो है वो किस तरीके से।
तो भैया हेमंत बिस्वा शर्मा का खुद का मन होगा, सिंधिया का खुद का मन होगा। जब कांग्रेस पार्टी जीती नहीं रही है, कांग्रेस पार्टी का अस्तित्व भी खत्म सा लग रहा है, तो सिंधिया तो विकल्प देखेंगे ना, क्योंकि कहते विकल्पों की उपलब्धता स्वतंत्रता है। आपने एग्जाम्पल दो तो दे दिए, लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर यहाँ पर अरविंद केजरीवाल के पास अगर थोड़ा भी जो है दम होता या अरविंद केजरीवाल के पास यहाँ पर शक्ति होती तो वो ईडी के सवालों का जवाब देते, ईडी के सामने बैठते, नौ घंटे की पूछताछ का हिस्सा बनते। लेकिन सुबह सुबह अरविंद केजरीवाल जो है दूध के धुले हो गए। आपको लगता नहीं है कि ये ईडी का जो सवालों का सिलसिला था, ईडी के पास जो सबूत थे उससे भागने का प्रयास हुआ है?
जी देखिए, खास तौर पे अभी कोर्ट में जो है ऐसी कोई पेशी ऐसे कोई सबूत जो है नहीं पेश हुए हैं, खासकर मनीष सिसोदिया और संजय सिंह के खिलाफ। तो कहीं ना कहीं अब केजरीवाल को लग रहा था कि जिस तरीके से अब मनीष सिसोदिया 250 दिन से ज़्यादा अब रह चुके हैं जेल में और कोर्ट ने जो है सुप्रीम कोर्ट से भी जो है उनको तगड़ा झटका लगा, एक बड़ा झटके के तौर पर, क्योंकि आशंका यही जताई जा रही थी कि उनको बेल मिलेगी, जमानत मिलेगी, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से उन्हें आठ से नौ महीने, छः से आठ महीने का जो समय दिया गया है, अब केजरीवाल कहीं ना कहीं ये डरते नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनको भी जो है चुनाव प्रचार से और ख़ास तौर पे जो है चुनाव में जो प्रचार करते हैं उनसे रोकने के लिए कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हुई, ऐसा केजरीवाल का कहना है। तो वो जो डर है कहीं ना कहीं उनके मन में बैठ चुका है कि अगर हम कितने भी जो है इंसाफ का पिटारा पीट लें, लेकिन जो है ईडी को, एजेंसियों को या बीजेपी या सरकार को जो भी अपना काम करना होगा वो ज़रूर करेगी। और निश्चित तौर पर अगर आपके पास कोई सबूत नहीं है तो जाँच के नाम पर, रिमांड के नाम पर आप जो आपकी गिरफ्तारी हो सकती है।
देखिए, और यहाँ पर राघव चड्ढा का एक बयान सामने आता है। राघव चड्ढा ने कहा कि ईडी ने 2014 से जितने मामले दर्ज किए हैं उनमें से पंचानवे फीसदी विपक्षी नेताओं के खिलाफ दर्ज हुए हैं। उन्होंने दावा किया कि इंडिया गठबंधन से बीजेपी परेशान हो चुकी है, उसने गठबंधन के नेताओं को निशाना बनाने के लिए योजना तैयार कर ली है। आम आदमी पार्टी के नेता ने कहा कि केजरीवाल की गिरफ्तार की भी योजना बना रही है भाजपा पार्टी। बीजेपी को मालूम है कि वह दिल्ली की सातों लोकसभा सीटों को हारने वाली है, इसलिए आम आदमी पार्टी को चुनाव लड़ने से रोकने की तैयारी चल रही है। ये बात साफ तौर पर राघव चड्ढा ने जो है कही है। क्या इसमें आपको हकीकत दिखती है? क्योंकि यहाँ पर राघव चड्ढा को अभी नाम देखा गया था चार्जशीट में, हालांकि उनसे पूछताछ इतनी नहीं की जाएगी और शायद उनको दूर रखा जाए, लेकिन यहाँ पर यह कहा कि दिल्ली की जो सात लोकसभा सीटें हैं इन सीटों को जो है बीजेपी हार जाएगी और यहाँ पर आम आदमी पार्टी की छवि इसलिए खराब की जा रही है ताकि आम आदमी पार्टी चुनाव न लड़ पाए और यहाँ पर बीजेपी की जीत हो जाए। ये राघव चड्ढा का कहना है। इसमें आपको सच्चाई नजर आती है या फिर राघव चड्ढा भी जो है यहाँ पर राजनीति से भटकने का प्रयास कर रहे हैं, मुद्दों से भटकने का प्रयास कर रहे हैं?
जिस जिस तरीके से अभी चीजें हो रही हैं, कहीं ना कहीं टाइमिंग को लेके जो है सवाल उठ रहे हैं। आपने देखा कि किस तरीके से अशोक गहलोत के बेटे को 12 साल के पुराने मामले में अब चुनाव नजदीक आती है, आपको पता हो विधानसभा चुनाव है राज, राजस्थान में, ऐसे में जो है 12 साल पुराने मामले में अभी पूछताछ करना चुनाव के नजदीक कहीं ना कहीं ये राजनीतिक मंशा को दर्शाता है। और जिस तरीके से अभी चुनाव है, विधानसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव है, और उस टाइमिंग पे जो है ये सवाल उठता है। हम एजेंसियों पे जो है वो सवाल नहीं कर सकते खासतौर पर, और कोर्ट पे भी हम सवाल नहीं कर सकते, लेकिन कहीं ना कहीं आप ये जरूर आपके जहन में रहना चाहिए कि जो चुनाव है उसको मद्देनजर देखते हुए जिस तरीके से काम हो रहे हैं और बीजेपी की जिस तरीके से पिछली रणनीति रही है कि, कि एनसीपी को तोड़ा और शिंदे की सरकार को तोड़ा, कहीं ना कहीं फिर बिहार में भी यह शंका लगाई जा रही थी। और राघव चड्ढा ने एक और बात कही, शायद आपने गौर नहीं किया होगा कि अभी अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद कहीं ना कहीं झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा, हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि वो भी इंडिया गठबंधन के हिस्सा है और हेमंत बिस्व शर्मा पे कोयला खनन का जो है वो मामला चल रहा है और ऐसे में जो है उनकी भी गिरफ्तारी की आशंका जताई जा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
ममता बनर्जी का भी नाम सामने आ रहा है और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी का भी नाम सामने आ रहा है। तो बता दें कि ये तमाम जो बड़े चेहरे हैं वो इंडिया गठबंधन के हिस्सा हैं और ऐसे में अगर उनके ऊपर कार्रवाई होती है तो कहीं ना कहीं अगर एक दो लोग भी वहां से गिरफ्तार होते हैं तो पूरे इंडिया गठबंधन पे जो है वो सवाल उठेगा और बीजेपी को इसको अच्छा खासा जो है वोट बैंक मिलेगा और खास तौर पे इंडिया गठबंधन जो है धाराशाही होती नजर आएगी।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये केजरीवाल के मन में जो डर है अब वो साफ तौर पर नजर आ रहा है।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया सिराज। देखिए यहाँ पर तमाम बिंदुओं पर बातचीत की, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या अब अरविंद केजरीवाल ईडी के सवालों का जवाब देंगे या फिर यहाँ पर अरविंद केजरीवाल ने स्वयं जो है ईडी को झटका दे दिया? क्योंकि लगातार देखा जाए तो ये कहा जा रहा था कि 2 नवंबर जो है भाजपा पार्टी इंतजार कर रही थी कि क्या फैसला आने वाला है, क्या सवाल पूछे जाएंगे। 9 घंटे की पूछताछ होनी थी और सुबह सुबह अरविंद केजरीवाल आते हैं और ये ऐलान कर देते हैं कि ये सब राजनीतिकरण है और ये सब मुद्दा बनाया जा रहा है, भाजपा पार्टी की तरफ से जो है यहाँ पर कार्रवाई की जा रही है। ये तमाम सवाल इस वक्त खड़े हो रहे थे, लेकिन अब अरविंद केजरीवाल को कैसे जो है समन फिर से भेजा जाएगा या फिर ईडी कौन सी कार्रवाई करेगी कि आज के दिन ही जो है अरविंद केजरीवाल से पूछताछ हो जाए। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या ये अरविंद केजरीवाल का डर है या फिर सच में भाजपा पार्टी के दबाव में ईडी सीबीआई है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। देखते रहिए next9political byte.